प्यारे बच्चों, आज हम करने जा रहे हैं भाषा अभ्यास की किताब में से अभ्यास नंबर 11 sanjaykipatang, कक्षा प्रथम डीएवी। निकालेंगे पन्ना नंबर उनचास, फोर्टी नाइन। चित्र देखकर दिए गए शब्दों में से सही नाम चुनकर लिखिए। देखिए चित्र आपके सामने ही है और नीचे हेल्प बॉक्स है, उसमें शब्दों लिखे हुए हैं। पहला है अंगूर, मंदिर, पतंग, डंडा, बंदर, शंख, कांगो, कंगा, खंबा। तो अब हम एक एक पिक्चर को आइडेंटिफाई करते जाएँगे और उसके नीचे सही शब्द को लिखते जाएँगे। ये है ग्रेप्स, जिसको बोलते हैं अंगूर। तो अंगूर को यहाँ से उठा के लिख देंगे यहाँ पर। तो ये हमने लिख दिया, टिक कर दो। नेक्स्ट है पतंग, फिर है मंदिर, इसको बोलते हैं कांगो, शंख, बंदर, कंघा, डंडा, खंबा। खंबे होते हैं ना, पिलर्स मंदिरों में, बड़े बड़े पैलेसेस में, घरों में भी होते हैं। यह है खंबा। अगला पेज, प्रश्न दो, अंग की मात्रा का प्रयोग करते हुए दिए गए शब्दों को दोबारा लिखिए। देखो जी, ये पख था ना, पंख आएगा इसका। बिंदी डालनी है हमने, बस ये देखना है कि बिंदी आएगी कहाँ पर। रंग, र के ऊपर बिंदी। हंस, ह के ऊपर बिंदी। ढंग, ढ के ऊपर बिंदी। पलंग, ल के ऊपर बिंदी। सुगंध, ग के ऊपर बिंदी। सुरंग, र के ऊपर बिंदी। जंगल, ज के ऊपर बिंदी। बुलंद, ल के ऊपर बिंदी। फिर है संतूर, स के ऊपर आएगी बिंदी। झंडा, झ के ऊपर बिंदी। गंगा, पहले वाले ग के ऊपर बिंदी। घंटा, घ के ऊपर बिंदी। डंडा, ड के ऊपर बिंदी। अंडा, अ के ऊपर बिंदी। बंदर, ब के ऊपर बिंदी। मंदिर, म के ऊपर बिंदी और अंदर अ के ऊपर बिंदी। इसको पहचानने का सही तरीका क्या है, आपने शब्द को बोल के देखना है। जैसा शब्द है रंग, र के बाद न की आवाज हमारी नाक से निकल रही है ना, तो जिस वर्ण के बाद न की आवाज नाक से निकलेगी उस वर्ण के ऊपर बिंदी डल जाएगी। रंग र के ऊपर डल गई। इसी तरह से यहाँ था बंदर, ब के बाद ही न की आवाज आ रही है तो ब के ऊपर बिंदी डल जाएगी। ठीक है, आगे चलते हैं। प्रश्न नंबर तीन समझकर पूरा कीजिए। पतंग पतंगे, पतंग एक पतंग की बात होगी और अगर एक से ज्यादा पतंग है तो पतंगे कर देंगे हम। प्लूरल कर रहे हैं, एक वचन से बहुवचन कर रहे हैं। पंखा पंखे, झंडा झंडे, बंगला बंगले। बस आ की मात्रा हटा के हमने एक ही मात्रा कर दी है और पहले में अ की मात्रा थी तो वहां पर भी एक ही मात्रा कर दी है। प्रश्न चार, सही शब्द चुनकर वाक्य पूरा कीजिए। वह भी नीले डैश की डोर लाई है, रंग के भंग, नीले रंग की डोर लाई है। रंग को टिक करेंगे, यहाँ लिख देंगे। डैश नदी तेज बहती है, गंगा नदी तेज बहती है कि धीरे नदी तेज बहती है? गंगा नदी। मेले में सबको बड़ा मस्ती आया कि आनंद आया? आनंद आया। अगर मस्ती लिखा होता तो यहाँ पे आई आती, बड़ी मस्ती आई, है ना। आनंद पुल्लिंग की तरह है, आया लिखा हुआ है तो यहाँ पर आनंद आएगा, मस्ती नहीं। चलो आज पतंग उड़ाएं, पंखा उड़ाएं कि पतंग उड़ाएं? पतंग उड़ाएं। मोर के झंडा अच्छे होते हैं कि मोर के पंख अच्छे होते हैं? मोर के तो पंख होते हैं, तो क्या आएगा यहाँ पर? मोर के पंख अच्छे होते हैं। पन्ना नंबर बवंजा, दिए गए चित्रों को ध्यान से देखिए। इसमें देखो आपको days of the week Hindi में बताए गए हैं। जैसे हम संडे मंडे बोलते हैं ना, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, उसको हमने अब हिंदी में भी लिखना सीखना है। तो पहला है सोमवार मंडे, मंगलवार ट्यूसडे, बुधवार वेडनेसडे, बृहस्पतिवार थर्सडे, शुक्रवार फ्राइडे, शनिवार सैटरडे। अब यहाँ पर चित्रों को समझते हैं। सोमवार के दिन ये देखो बच्चे रेलगाड़ी में बैठ रहे हैं। मंगलवार को वो स्टेशन पर उतरे, रेलगाड़ी में से नीचे उतर गए। बुधवार को उन्होंने नौका की सैर की। बृहस्पतिवार को वो चिड़ियाघर गए, बंदर के साथ खेले या बंदरों को उन्होंने देखा। शुक्रवार को उन्होंने मछलियां देखी तालाब में और शनिवार को फिर वो दोबारा अपने घर वापस आ गए। तो ये है एक यात्रा का सीन। तो अब हम इसे वाक्यों में पिरोएंगे। सोमवार को रेलगाड़ी पर बैठे, मंगलवार को स्टेशन पर उतरे, बुधवार को नौका की सैर की, बृहस्पतिवार को हम चिड़ियाघर गए, शुक्रवार को हमने बहुत सारी मछलियां देखी, शनिवार को हम रेलगाड़ी से वापस आ गए। गए कैसे लिखेंगे? आ गए। ठीक है, तो इसको चित्रों को हमने एक कहानी में या एक पैराग्राफ में, सेंटेंसेस में पिरो दिया है। पहले आप सिर्फ दिनों का नाम लिखेंगे और उसके बाद जो पिक्चर में हो रहा है, जो आपको जैसा समझ में आ रहा है वैसा लिख सकते हैं। यहाँ पर मैंने आपको एग्जाम्पल दिया है कि आप ऐसा लिख सकते हो। ठीक है, तो चलो बच्चों, इसी के साथ sanjaykipatang bhashaabhyas में भी संपूर्ण होता है। मिलेंगे आपसे जल्दी अगली वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, खुश रहिए, पर मेरा चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Bye bye.